हाय गाइस ATM के लिए या फिर ATM ट्रांजैक्शंस के लिए कुछ नए Rules बनाए गए हैं आरबीआई के द्वारा और इन नए Rules को कब से लागू किया जाएगा, इसके ऊपर चार पॉइंट्स हैं जो आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहला पॉइंट इसमें बताया गया है कि अगर मान लीजिए कि आप अपने ही बैंक अकाउंट के ATM से ट्रांजैक्शंस करते हैं तो आप सिर्फ़ पाँच ट्रांजैक्शंस कर सकते हो फ्री ऑफ़ कॉस्ट। अगर आप उससे ज़्यादा का ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको उसके ऊपर पैसा देना पड़ेगा, वो भी ट्वेंटी वन रुपीज़ उसमें से डिडक्ट हो जाएगा और ये लागू किया जाएगा फ़र्स्ट ऑफ़ जनवरी 2022 से। सेकेंड पॉइंट जो इसके अंदर बताया गया है वो है कि अगर सपोज़ करिए कि आप किसी और बैंक के ATM से ट्रांजैक्शन करते हैं तो तीन ट्रांजैक्शन तक तो फ्री है, लेकिन अगर आप उसके बाद में भी ट्रांजैक्शन करते हैं, चौथा ट्रांजैक्शन, तो आपको बीस रुपए चार्ज देना पड़ेगा। नेक्स्ट दिया गया है कि अगर मान लीजिए कि आप एक बैंक अकाउंट से किसी दूसरे बैंक अकाउंट में, यानी अपने बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में अगर आप पैसा ट्रांसफ़र कर रहे हो तो अभी तक तो उसके ऊपर पंद्रह रुपए लगता था, जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक से आपने एचडीएफसी में ट्रांसफ़र किया। अब इस अमाउंट को इंक्रीज कर दिया जाएगा और ये कितना हो जाएगा, सत्रह रुपए हो जाएगा। कई बार आपने ये भी देखा होगा कि जैसे कि पांच रुपए डिडक्ट होता है, है ना, अब वो छह रुपए कर दिया जाएगा। ये कब से होगा? ये हो जाएगा लागू फ़र्स्ट ऑफ़ अगस्त 2021 से। अगला पॉइंट उन्होंने बताया हुआ है इसके अंदर कि एक आखिरी चीज जो है कि ये जो ट्रांजैक्शंस आपके हो रहे हैं इसमें से सिर्फ एक ऐसा ट्रांजैक्शन है जो आपका फर्स्ट, यानी कि एक ऐसा रूल है जो आपका फ़र्स्ट ऑफ़ जनवरी 2022 से होगा और बाकी जितने हैं ये सारे के सारे फ़र्स्ट ऑफ़ अगस्त 2021 से एप्लीकेबल हो जाएँगे। तो आपको ये सारे के सारे रूल मालूम होने चाहिए ताकि आपके अकाउंट में जब डिडक्शन हो तो आप वहां पे थोड़ा चौके ना, आपको पता होना चाहिए कि डिडक्शन क्यों हुआ है। बस कमेंट बॉक्स में ये बता दो what is the full form of ATM.